इस वक मैं फुलवरियां गाउमों है यानि राजस शुप्रीमों लालुयादो और उनकी पतनी रावडी देवी और बिहार के परेवडर मंत्री तेजपरताप यादो भी जो है वो यहां पहुंचे हुए हैं खास्तोर पर आप तस्वीरों में देखी कि जो लोग है यहां किस अस्तुराल के लोगों से मिलेंगे खास्तोर से जो लोग है यहां पूरी तरह से जो यहां पहुंचे हुए हैं और उनका कहना है कि लालुयादो लंबे समय के बाद यहाँ गोपाल गंज आयो हैं और अपने गर फुलवर्या आये हुए है और यहाँ के तमाम जो लोग है उनसे मिलने अपने भाई से मिलने अपने पुरवजो delivered मार्गशिय देवी मिलने उनसे असिरवात दिये तेज परताप यादो जो थे उनका मालड़ पर किये और खास्तोर से तेज परताप यादो ने क्या कुछ कहा है वो हम आपको सुनाते हैं तेज परताप यादो ने कहा है कि हम लोग गाउं से जुड़े आदमी हैं जमीन से जुड़े आदमी हैं हमारे पीता भी यहीं से बन कर और वहां तक पहुंचे हैं हम लोग भी उनी के संतान हैं तो हम लोग यहां फुलवरिया आए हुए हैं और खास्तोर से सभी लोगों को यहां आना चाहिए और क्या कुछ बता रहे हैं सुनिए और अपने गाउं अपने घर और अपनी जमीन और अपनी मातर भुमी और यहां ही से सारच हम लोग का शुरुवात हुआ है और फिता जी का भी यहीं से उन्होंने शुरुवात किया है तो अपनी गाउं और अपनी मिल्टिक को खास कर घरेक लोगों को अपना आना चाहिए औ महिला हैं उन्हें देखने आई हुई थी क्या कु Nepal आप आई थी लालु यादों को देखने लकांल इस भीट नहीं देख़ पर करने दीए राघते हैं पॉर्प में है हम अपके हैं आप अमरे गाम को हमार्च इन खूस में था रहां देखे खाती होतना दुर्ग अंड़काद देखे खातिर्म एक इस देखने आई हैं तेखी यह पहुत हमार बाबाजी है तुम देखी है यह क्या करने आए थी बताओ देखे देखी लाल्या दूबार का पापा लाइव तो बहुत पता है तो इस अलग राबिदेभी को आपने अपने है सुनतियों की खुब उनके बारे में ठीक लग रहे हैं कि हम लोगों के नेता अपने जन्म धर्ती को भी भूल नहीं रहें भूले हुए अपने बच्चों को अपने परिवार के लोगों से मिले इसे हम लोगों के और क्या खुशी होनी चाहिए कि हम लोगों के बीच में बराबर आते जाते रहते हैं और अपना आशिरबात बनाये रखते हैं ऐसे ही आशिरबात की हम लोग कामना करते हैं कि बराबर आएं हम लोग तो शाब तोर पर आपने सुनागे देखिए ये अस्थानी जो लोग हैं उनके गाउं के लोग हैं किस तरह से उत्साहित हैं और साफ आपने जो परेरोणर मंदी हैं तेज परताप्याद हैं उनको भी सुन लिया कि क्या कोई चुनों ने गाउं आने के बाद कहा है लाइक शियर शब्सक्राइब जरूर करें धन्यबाद